नमस्कार। सेकेंड ईयर साइंस स्टूडेंट्स का श्री गोविंद गुरु गवर्नमेंट कॉलेज बांसवाड़ा की बॉटनी डिपार्टमेंट की तरफ से एक बार पुनः मैं डॉक्टर शफकत राना आपका इस वीडियो लेक्चर में स्वागत करता हूं। बच्चों, हमने पिछली क्लासेस में या पिछले वीडियो लेक्चर्स में कोशिकांगों के बारे में चर्चा की है। हमने माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ा है, हमने ईआर पढ़ा, हमने गोल्गी बॉडी पढ़ा, हमने राइबोसोम पढ़ा और आज हम उसी की कड़ी में एक और कोशिकांग लाइसोसोम पढ़ने जा रहे हैं। और लाइसोसोम में दो वर्ड छिपे हुए हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। लाइसो, लाइसो का मतलब डाइजेस्टिव या पाचक और सोमा मतलब बॉडी या काय। तो हम इस प्रकार के कोशिकांगों के बारे में इस लेक्चर में अध्ययन करने जा रहे हैं जिनका बेसिक फंक्शन, बेसिक काम पाचन या डाइजेशन से रिलेटेड होता है। लाइसोसोम की खोज सर्वप्रथम 1950 में बेल्जियम के एक कोशिका विज्ञान विज्ञ थे क्रिश्चियन रेने डीडुए, और उन्होंने उसको सबसे पहले खोजा, उनके बारे में बताया और इस काम के लिए उनको 1974 में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। यद्यपि उनके उनको जो नोबेल पुरस्कार दिया गया था उसमें लाइसोसोम और एक और सूक्ष्म काय पेरोक्सिसोम होती है उसकी उसकी खोज का कार्य भी शामिल था। और जिस क्षेत्र में उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो फिजियोलॉजी या मेडिसिन के लिए दिया गया था। लाइसोसोम्स चूंकि एकल इकाई झिल्ली द्वारा परिबद्ध कोशिकांग हैं, single unit membrane bounded cell organelle होने के कारण ये प्रोकैरियोट्स में नहीं पाए जाते, जबकि सभी प्रकार की यूकैरियोट कोशिकाओं में ये पाए जाते हैं। एक जनरल परसेप्शन है कि ये जनरल एनिमल सेल्स के अंदर अधिक संख्या में पाए जाते हैं, जबकि प्लांट सेल्स के अंदर ये कम संख्या में पाए जाते हैं। ये उन कोशिकाओं में अधिक होते हैं जिनमें एंजाइमेटिक एक्टिविटीज ज़्यादा होती हैं, जैसे पेनक्रियाटिक सेल्स हैं या लीवर सेल्स हैं, और इनकी कोशिका में स्थिति निश्चित नहीं होती। ये कोशिका द्रव्य में कहीं भी पाए जा सकते हैं। कोशिका में इनकी संख्या उस कोशिका की प्रकृति पर निर्भर करती है। यदि वो एंजाइमेटिक एक्टिविटी दर्शाने वाली ज़्यादा कोशिका है तो वहां पर इसकी संख्या भी अधिक हो जाएगी, अन्यथा जो दूसरी कोशिकाएं होंगी उसमें इसकी संख्या कम होती है। ये इनका एक अद्भुत लक्षण है कि ये अत्यधिक पॉलीमॉर्फिक कोशिकांग है, अर्थात ये अपने कई रूपों में पाया जाता है। Poly means many, morph means आकार, आकृति, तो कई रूपों में पाए जाने वाला यह कोशिकांग है। इसको कई नामों से जाना जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं।
The police force of cell भी कहते हैं इसको, सुसाइडल बैग्स भी कहते हैं, स्टमक ऑफ सेल भी कहते हैं और हिंदी में इनको आत्मघाती थैलियां भी कहते हैं। इनका व्यास लगभग 0.2 से 0.8 माइक्रोन्स के बीच में होता है। हालांकि कुछ कोशिकाएं हैं जिनमें ये 0.8 माइक्रोन से भी बड़ी होती हैं, जैसे ल्यूकोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी जिनको कहते हैं, और फेगोसाइट्स। ये संरचना की दृष्टि से देखा जाए तो एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है, यानी पुटी का समान लगभग गोलाकार की कोशिकाएं हैं जिनके चारों ओर एकल इकाई झिल्ली पाई जाती है और जो झिल्ली के अंदर वाला जो खाली स्थान है जिसको कि हम अवकाश कहते हैं, ल्यूमेन कहते हैं, उसमें कई प्रकार के डाइजेस्टिव एंजाइम्स या हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं। आ, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो इसकी झिल्ली होती है वो जो इसके जो ल्यूमन में पाए जाने वाले जो एंजाइम्स होते हैं उन एंजाइम्स के जितने भी सबस्ट्रेट्स होते हैं, यानी वे पदार्थ जिनके ऊपर इसके एंजाइम्स क्रिया करते हैं, उन पदार्थों के लिए इसकी झिल्ली अपारगम्य या इम्परमिएबल होती है। तो क्या होगा अपारगम्य होगी तो यह होगा कि वे पदार्थ कभी भी इस कोशिकांग के अंदर स्वतः ही अंदर नहीं आ पाएंगे अपारगम्य होने के कारण। इसकी जो झिल्ली होती है, इकाई झिल्ली, उसमें दो प्रकार के विशेष पदार्थ पाए जाते हैं। उनमें से एक होते हैं लेबिलाइजर्स। लेबिलाइजर, लाइबर्स, लेबिलाइजर्स जो हैं वो लाइसोसोम की मेम्ब्रेन को अनस्टेबल या अस्थिर कर देते हैं, जिसके कारण एंजाइम्स अंदर से बाहर निकल जाते हैं आसानी से। ये लेबिलाइजर्स के एग्जांपल्स अगर से आपसे कोई पूछता है खासतौर पर प्रतियोगी परीक्षाओं में, तो विटामिन ए, बी, के और ई इस कैटेगरी में आते हैं। जबकि जो दूसरे पदार्थ होते हैं उनको हम बोलते हैं स्टेबिलाईजर्स। और जैसा कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, स्टेबिलाईजर जो हैं वो भी विशेष प्रकार के पदार्थ हैं जो कि झिल्लियों में पाए जाते हैं। अब जहां लेबिलाइजर्स मेम्ब्रेन को अस्थिर कर देते हैं, लेबिलाइज स्टेबिलाईजर्स मेम्ब्रेन को स्टेबल कर देते हैं, यानी कि स्थिर कर देते हैं। इस कारण फिर एंजाइम्स अंदर से बाहर जाना रुक जाते हैं। और ये एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं उसमें स्टेबिलाईजर्स के, कोलेस्ट्रॉल और कॉर्टिसोल। एक पॉइंट इनका इनके निर्माण के लिए है कि गोल्जी काय का इनका जो निर्माण है लाइसोसोम्स का वो गोल्जी काय के द्वारा ही किया जाता है। जैसा कि आप लोग पिछले लेक्चर में भी पढ़ चुके हैं, हम लोग GERL system द्वारा होता है। गोल्जी काय एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और लाइसोसोम सिस्टम से ER बनाती है गोल्जी काय को और गोल्जी काय बनाती है फिर लाइसोसोम्स को। इसको GERL system कहते हैं।
अब अब हम चर्चा करते हैं कि लाइसोसोम्स के जो अंदर ल्यूमन है, अवकाश है, उसमें कितने प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं। तो बहुत प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं, एक लंबी लिस्ट है, लेकिन अगर हम उनको ब्रॉडली क्लासिफाई करने की कोशिश करें तो कुल छह प्रकारों में लाइसोसोम्स के अंदर पाए जाने वाले एंजाइम्स को वर्गीकृत किया जाता है। जैसे पहला कैटेगरी है वो है आपकी न्यूक्लियस। ये वो एंजाइम है जो कि आरएनए और डीएनए को उनके कंपोनेंट्स में यानी उनके यूनिट्स के अंदर विभक्त करने का काम करते हैं, नाइट्रोजनिक क्षारक, फॉस्फेट और पेंटोज शर्करा में तोड़ने का काम करते हैं। जो सेकंड कैटेगरी जो फॉस्फेट्स हैं, फॉस्फेटेजेस हैं, ये एसिड फॉस्फेट्स के टूटने और फॉस्फोस फॉस्फेट एस्टर से मोनोफॉस्फेट का निर्माण करने के लिए उत्तरदायी होते हैं। जो तीसरी कैटेगरी होती है लाइपेज, नाम से क्लियर है, ये लिपिड्स को तोड़ने का या उनको विभक्त करने का कार्य करते हैं। जब लिपिड्स विभक्त होते हैं तो फैटी एसिड्स, वसीय अम्ल और अल्कोहल हमें प्राप्त होते हैं। चौथी कैटेगरी प्रोटीज प्रोटीएजेस हैं, ये प्रोटीन को उनके जो घटक अमीनो अम्ल हैं उनमें तोड़ने का कार्य करते हैं। पांचवी कैटेगरी ग्लाइकोसाइडेजेस या ग्लाइकोसिडेजेस बोलते हैं। ये बेसिकली सभी प्रकार के जो बड़े-बड़े अणु होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स के, उनको तोड़ने का काम करते हैं। जब बड़े अणुओं की बात करते हैं हम तो कार्बोहाइड्रेट्स के बड़े अणु में पॉलीसेकेराइड्स को सम्मिलित किया जाता है और ये पॉलीसेकेराइड्स को विभक्त कर कर तोड़ करके मोनोसेकेराइड्स में बदलने का कार्य करते हैं। छठी कैटेगरी होती है सल्फेट्स। ये सल्फेट जो है वो बेसिकली एस्टर्स पर कार्य करते हैं और उनको टुकड़ों में विभक्त करने का कार्य करते हैं। तो ब्रॉडली हम देखें लाइसोसोम्स के अंदर एक लंबी लिस्ट है एंजाइम्स की जो कि पाए जाते हैं, लेकिन उनको हम इन छह कैटेगरीज में डिवाइड करके पढ़ सकते हैं। आइए अब हम पढ़ते हैं लाइसोसोम्स के प्रकार, हम चाहे उसको बोलें या हम बोलें कि लाइसोसोम्स की बहुरूपता के बारे में अध्ययन करें तो डी रोबर्टीज ने 1971 में लाइसोसोम्स की जो पॉलीमॉर्फिज्म या बहुरूपी प्रॉपर्टी है उसके बारे में सबसे पहले बताया और उन्होंने बताया कि को, कोशिका के अंदर चार प्रकार के लाइसोसोम्स पाए जाते हैं। सबसे पहला लाइसोसोम जो प्राइमरी लाइसोसोम कहलाता है, प्राथमिक लाइसोसोम कहलाता है, इसे संग्रह कण भी कहते हैं और ये आकार में बहुत छोटे होते हैं। ये बेसिकली गोल्जी काय की ट्रांस सतह पर जीईआरएल सिस्टम द्वारा उत्पन्न होते हैं। मैं फिर रिपीट करता हूं, गोल्जी काय की जो दो सतह होती है ट्रांस और सिस, उनमें से ये ट्रांस सतह के ऊपर निर्मित होते हैं जीईआरएल सिस्टम द्वारा और इनके अंदर राइबोसोम द्वारा निर्मित कई प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं। यहाँ चित्र के माध्यम से देख सकते हैं हम कि ये केंद्रक वाला भाग है जहाँ ये मेरा पॉइंटर चल रहा है। केंद्र के जस्ट समीप ये स्थित है गोल्जी काय और जैसा कि नामांकन है। और गोल्जी काय की ये वाली जो सतह देख रहे हैं आप, देख पा रहे हैं, ये ये कहलाती है ट्रांस सतह, ठीक है। और इस ट्रांस सतह पर ये जो छोटे छोटे आकार की जो गोलाकार रचनाएं दिख रही हैं, ये ही बेसिकली प्राइमरी लाइसोसोम्स या प्राथमिक लाइसोसोम्स कहते हैं। और चूंकि इनके अंदर अलग अलग प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं जिनका निर्माण राइबोसोम द्वारा किया जाता है, तो इनको आ, हम सिंपल से स्टोरेज पार्टिकल या संग्रह कण भी कहते हैं। आइए अब दूसरा प्रकार देखते हैं हम। तो जो दूसरा प्रकार है वो द्वितीयक लाइसोसोम या सेकेंडरी लाइसोसोम्स कहलाते हैं। इनको हेटेरोफेगोसोम या पाचक रसधानियां भी कहते हैं। अब देखिए, इसको हम एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। ये कोशिका की कोशिका झिल्ली है और कोशिका झिल्ली में से ये जैसे मान लीजिए कोई भी पदार्थ को ग्रहण किया जा रहा है। अब ये ग्रहण किया हुआ पदार्थ यदि ठोस अवस्था में होगा तो ये कहलाएगा फेगोसोम, और यदि ये द्रव अवस्था में होगा तो ये कहलाएगा पिनोसोम। तो हम हमारे पास जो कोशिका द्वारा एंडोसाइटोसिस या कोशिका अंतर्ग्रहण किया जाता है तो उसमें दो प्रकार के पदार्थ बनते हैं, दो प्रकार की रचनाएं बनती हैं, रादर फेगोसोम या पिनोसोम। जैसे ये फेगोसोम या पिनोसोम अंदर जाते हैं तो उनके साथ ये प्राइमरी लाइसोसोम जो है, जिसके अंदर की विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स पाए जाते हैं, वो इनके साथ मिल जाती है और मिल करके और ये निर्माण कर लेती है अपनी सेकेंडरी लाइसोसोम का। ठीक है, तो यानी अपनी प्राइमरी लाइसोसोम ने इसको ले लिया, ये प्राइमरी लाइसोसोम है बेसिकली, उसने ले लिया फेगोसोम या पिनोसोम को, और पिनोसोम को लेकर के और ये बदल गई आपकी इस तरह से डाइजेशन का काम करने लग गई। तो जो सेकेंडरी लाइसोसोम है वो आपकी हेटेरोफेगोसोम या पाचक रसधानियां ही कहलाती हैं, और वास्तव में ये फेगोसोम या पिनोसोम के अंतर्ग्रहण द्वारा उत्पन्न होती है। अब इनके अंदर पाचन की क्रिया धीरे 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 चलती रहती है। जैसे ये इन्होंने ग्रहण किया फेगोसोम और पाचन चलता रहा, और जब पाचन चलता रहा तो यदि पूर्ण रूप से पाचन हो गया तब तो कुछ कोशिका के सॉरी लाइसोसोम के अंदर कुछ भी नहीं बचेगा, लेकिन यहाँ पाचन जो है वो अपूर्ण रूप से हुआ तो फिर हमारे पास तीसरी प्रकार की लाइसोसोम आती है जिसको हम रेसिडुअल बॉडी या अवशिष्ट काय कहते हैं। और ये भोजन जो प्राथमिक लाइसोसोम ने जो अंदर ग्रहण किया था और द्वितीयक लाइसोसोम का जो निर्माण किया था, उसके पाचन न होने की दशा में बचा हुआ पदार्थ ही अपशिष्ट काय कहलाता है। अब आप ये देख पा रहे हैं, तो ये रही आपकी इस तरह से अपशिष्ट काय और पाचन के पश्चात और और याद रखें कि जो ओल्ड एज सेल्स सेल्स की जब ओल्ड एज हो जाती है, या हम कहें कि अगर वो डिजीज्ड हो जाती है वो कोई कोशिका, तो उसके अंदर ये अवशिष्ट काय का निर्माण अधिक मात्रा में होता है। अब आती है अपने पास चौथी स्वभक्षी धानिकाएं या साइटोलो साइटोलाइसोसोम या ऑटोफेगोसोम। ये विशेष प्रकार की स्थितियों में ही कोशिका के अंदर उत्पन्न होती हैं या बनती हैं। ये सामान्य रूप से नहीं पाई जाती। सामान्य रूप से इन्हीं तीन प्रकार के लाइसोसोम्स का निर्माण होता है। ये जब कोशिकाएँ बहुत अधिक आयु की हो जाती हैं, या हम कहें कि उस कोशिका के स्वयं के जो कोशिकांग हैं, माइटोकॉन्ड्रिया हुई, अंतःप्रद्रव्य जालिका हुई, वो स्वयं मान लीजिए कि अपनी कार्य क्षमता को धीरे धीरे खो देते हैं, यानी एक निश्चित आयु पश्चात वो निष्क्रिय होने लग जाते हैं, तो धीरे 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 वो कोशिका भी निष्क्रिय होने लगती है, या हम कहें कि ओल्ड एज या वृद्धावस्था को प्राप्त कर लेती है। तो उस स्थिति में बनने वाली ये स्वभक्षी दानिकाएँ क्या करती हैं, ये स्वयं कोशिका के कोशिकांगों का और या उसके अवयवों का पाचन करने के का कार्य करने लग जाती हैं। और यदि यह कार्य बहुत बड़े स्तर पर होने लग जाए, संपूर्ण कोशिका में होने लग जाए, तो पूरी की पूरी कोशिका का भक्षण हो जाता है, ऑटोलाइसिस हो जाता है। उसी को हम ऑटोफेजी या स्वभक्षण कहते हैं। और यही कारण है कि लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैलियां भी कहते हैं। तो ये ये जो पूरी स्लाइड है वो ये शो करती है कि लाइसोसोम में किस प्रकार से पॉलीमॉर्फिज्म या बहुरूपता पाई जाती है। और हम कह सकते हैं कि ये बहुरूपता उसको चार रूपों में, बहुरूपता चार रूपों द्वारा प्रदर्शित की जाती है। आइए अब हम लाइसोसोम्स के जो Functions हैं या कार्य हैं उनको वन बाय वन डिस्कस कर लें, लेकिन मैं इसके कार्यों में मूल रूप से एक एक करके चर्चा करूं उससे पहले आपको बता दूं, बेसिक कार्य लाइसोसोम का जो प्रमुख कार्य है वो है पाचन, डाइजेशन, यानी बड़े-बड़े कार्बनिक पदार्थों को उनके एंजाइम्स की सहायता से छोटे-छोटे घटकों में, कंपोनेंट्स में विभक्त करना। तो जो पाचन है उसकी अलग-अलग कैटेगरीज हो सकती हैं। जैसे सबसे पहला है हमारे पास इंट्रासेल्युलर डाइजेशन, यानी वही फेकोसाइटोसिस या पिनोसाइटोसिस द्वारा जो ठोस या द्रव पदार्थ क्रमशः कोशिका के अंदर जो प्रवेश किए जाते हैं या लिए जाते हैं उनका पाचन करना कोशिका के स्वयं के अंदर। अब चूंकि अंदर हो रहा है इसलिए उसको हम बोल रहे हैं इंट्रासेल्युलर डाइजेशन। सेकेंड होता है डाइजेशन ऑफ इंट्रासेल्युलर सब्सटेंसेस या ऑटोफेजी, यानी अब अब जो इंट्रासेल्युलर डाइजेशन के अंदर जो पदार्थ लिए गए थे वो तो बाहर से लिए गए थे ठोस या द्रव अवस्था में, यहां पर अपनी ही कोशिका के पदार्थों का पाचन लाइसोसोम द्वारा किया जाता है, इसलिए यह डाइजेशन ऑफ इंट्रासेल्युलर सब्सटेंसेस या ऑटोफेजी कहलाता है। तीसरा आता है सेल्युलर डाइजेशन या ऑटो डाइजेशन। इसमें जब कोशिकाएं वृद्धावस्था प्राप्त कर लेती हैं या मृत हो जाती हैं तो स्वयं कोशिका को नष्ट करने के लिए भी लाइसोसोम्स अपने एंजाइम्स को सक्रिय कर देता है और कोशिका को नष्ट कर देता है। तो ये तीसरे प्रकार का डाइजेशन हो गया। और चौथा हो गया कोशिका के बाहर वाला डाइजेशन यानी एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। और उस केस में क्या होगा, लाइसोसोम अपने झिल्ली के पास जाकर के अपने समस्त एंजाइम्स को कोशिका के बाहर छोड़ देंगे और, और वो जो पदार्थ होगा वो कोशिका के बाहर डाइजेशन हो जाएगा। तो ये चार प्रकार के डाइजेशन है। उसके अलावा कुछ कार्यों में जैसे हम देख रहे हैं कि ये निषेचन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि जब स्पर्म्स के द्वारा एक्रोसोम से कुछ प्रकार के एंजाइम्स का स्त्रवण किया जाता है तो नो डाउट एक्रोसोम का निर्माण तो गोल्जी काय ही करती है, लेकिन लाइसोसोम्स उन उन एंजाइम्स के स्त्रवण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उसी प्रकार के आ, से पौधों में जो बीज अंकुरण है, जिस सीड जर्मिनेशन है, उसमें भी इनका महत्वपूर्ण कार्य है। और अस्थि निर्माण ऑस्टियोजेनेसिस में भी या अस्थि कोशिकाओं के निर्माण में भी इनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। और अभी नवीन अनुसंधानों से ये भी ज्ञात हुआ है कि जो कैंसर का विकास है उसमें भी लाइसोसोम्स की महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि यदि किसी कोशिका में गुणसूत्रों को ये लाइसोसोम अपने एंजाइम डीएनएस द्वारा विखंडित करने लग जाते हैं तो वो कोशिका फिर कैंसरस सेल में या हम कहें कि कैंसर जन कार्सिनोजेनिक सेल के अंदर रूपांतरित होने लग जाती है। तो इस प्रकार से हमने ये लाइसोसोम्स के कार्य के बारे में अध्ययन किया और ये हमारा एक और कोशिकांग यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको इससे संबंधित कोई प्रश्न है या क्वेरी है तो आप जब ये वीडियो आपको ग्रुप में शेयर किया जाए वहाँ प्रश्न कर सकते हैं। अन्यथा आप अब चैनल के ऊपर, यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अपना प्रश्न रख सकते हैं, आपके प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। Thank you so much.